बिना तले बनी है ना crispy bhendi, लग रही है ना खिली खिली। आइए देखते हैं इसकी रेसिपी। नमस्कार दोस्तों, मैं home chefnamita, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम देखने जा रहे हैं बिना तले crispy bhendi. यहाँ पे देखिए मैंने भिंडी ली हुई है, ऐसे उसको खड़ा काट के लिया है। आपको इसके पतले पतले अच्छे बनाने हैं और इसको एक साथ रख के ऐसे कर देना है। मैंने पहले ही इसको धो के सुखा के लिया था और ऐसे इस तरीके से हम उसको काट के ले लेंगे। एक इस पे आप पाँच, चार या पाँच ये कट लगा लीजिए, वो पतले पतले बनकर रेडी हो जाएँगे। यहाँ पे मैंने कढ़ाई गरम करने के लिए रखी थी, उस पर मैंने डाला है जीरा। जब तक जीरा अपना तड़तड़ा रहे हैं, <clears throat> आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी रेसिपीज़ आपको सबसे पहले मिले। और आप ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपको क्या देखना है। और यहाँ पे देखिए अपना जीरा तड़तड़ाने लगा है। आप चाहे तो इसमें सरसों भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला हुआ है। और इसके बाद मैंने थोड़ा सा क्रश किया हुआ गार्लिक इसमें डाल दिया है। गार्लिक अपना जैसे ही अपना ब्राउन हो जाएगा, गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, हम अपनी भिंडी इसमें डाल देंगे। आप बारीक कट करके भी डाल सकते हैं, पर जो क्रश किया हुआ आता है टेस्ट उसका वो अलग होता है, इसलिए मैंने क्रश करके डाला हुआ है। भिंडी डालने के बाद हम इसमें नमक डाल देंगे, मिर्ची पाउडर डाल देंगे, garam masala डाल देंगे, kitchen king masala डाल देंगे। अगर आपको धनिया पाउडर डालना है तो आप धनिया पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद इसको हम तीन मिनट के लिए ऐसे ही चला के ले लेंगे। उसको, उसके बाद हम भिंडी को अच्छे से हर जगह पे इवनली स्प्रेड करेंगे कढ़ाई में। ये देखिए इस तरीके से। और उसके बाद हम इसको ढककर पाँच मिनट के लिए पका कर ले लेंगे, क्योंकि हम अगर डायरेक्ट से स्प्रेड करके उसको कुरकुरा होने के लिए रख देंगे तो वो थोड़ी सी कच्ची कच्ची लगेगी, टेस्ट थोड़ा सा चेंज हो जाएगा उसका। इसलिए यहाँ पे हमने पाँच मिनट के लिए उसको कुक करके लिया है। ये देखिए अच्छे से पक गई है अपनी भिंडी। अभी इसको हम ऐसे स्प्रेड करके रखना है दोस्तों, बट बीच बीच में आपको उसको मिक्स करके फिर से स्प्रेड करके रख देना है। यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया पूरा इवनली आपको भिंडी को स्प्रेड करना है ताकि वो हर जगह से कुरकुरी बने।
और उसके बाद हम इसको फिर से ऐसे मिक्स करेंगे। ये मैंने बस आपको दिखाने के लिए तुरंत मिक्स किया है दोस्तों, बट आपको ऐसे मिक्स करके फिर से उसको रखना है, स्प्रेड करके रखना है। ये देखिए मैंने थोड़ी देर बाद स्प्रेड किया है, कुछ भिंडी आप देख सकते हो। ये एक एकदम से कुरकुरी नहीं बनेगी दोस्तों, आपको ये प्रोसेस दोहराना पड़ेगा। अगर आपको हेल्दी इसमें कुरकुरी भिंडी खानी है तो आपको ये करना पड़ेगा दोस्तों। ये लाउड लाइट ब्राउन होती है और थोड़ी देर बाद आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने भिंडी, अपनी कुरकुरी भिंडी बन के रेडी है। आप इसको रोटी के साथ खा सकते हैं, भाकरी के साथ भी खा सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने मेरा प्लेट रेडी करके रखा हुआ है। मेरा फास्ट था, आज फास्ट तोड़ने के लिए मैंने ये भिंडी बनाई थी और देखिए कितना सुंदर मेरा प्लेट बन के रेडी है। आप भी इसको एंजॉय कीजिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको भिंडी की रेसिपी कैसे लगी और आप भी घर पे ट्राई करके टेस्ट कैसे आया था उसका बता देना। Thanks for watching.